हालो इस्टुएंट्स इस वीडियो में हम एक्सरसाइज 4.2 और टॉपिक हमारा क्वारिटिक एक्विशन का क्वेशन नंबर बन का फर्स्ट और सेगिंड पार्ट हम स्वाल करने जा रहे हैं को संपले क्वेशन को रीड कर ले दें क्वेशन हमारा क्या है समें फाइंट बहुत इस एस एक्लास 9 में जैसे हम फ्ट्राइज करते थे पुलिनोमियर्स का शसी प्रिकार हम यहां पर इसके पहले अधार मिद सेban चलिंगे और वहां से हम क्या find कर लेंगे roots हम find कर लेंगे अगर देखिए किस प्रकार find करेंगे हम पहले question number 1 का first part को देखते हैं क्या है हमारा x square minus 3x minus 10 is equal to 0 देखिए factorization में करना क्या है सबसे पहले factor find करने है यहाँ पर हमारा क्या राक 10 हमें science का भी यह रखना है अगर देखिए minus sign आएगा तो हमारे factor जो होंगे वो minus में होंगे means 10 के हमें इस प्रकार से दो factor find करने हैं दो factor हमें निकालने prime factors और factors जिनका difference 3 आजाए यह हम जानते हैं class 9 में हम पहले कर चुके हैं देखिए किस प्रकार करेंगे पर 10 लिख लेंगे हम यहाँ पर और सबसे पहले हम छोटे वाले prime numbers से इसको divide कर देंगे तो 2 से cancel हो जागा 2 से cancel हो जागा 5 times और 5 से और 5 बने जागा 5 5 जागा 10 और 5 माइनस 2 3 देखिए 5 माइनस 2 हमको मिल जागा 3 और 5 into 2 हमको मिल जागा 10 right multiply करके तो मिलना चाहिए हमको 10 और subtract करने पर हमको मिलना चाहिए 3 देखिए इसमें एक चीज़ा याद रखना हमें बहुत ही हमारा important और महत्तव पूर्ण हमारा ये point है अगर माइनस sign आएगा तो subtract करने पर हमको मिलना चाहिए ये वाला x का coefficient मलत 3 और यदि plus sign आता हमारे है पर तो भाई साब add करने पर मिलना चाहिए था किस पर add करने पर आप देखिए हम इसको क्या लिखेंगे इसको हम लिखेंगे x square minus 3 को मिल लिखेंगे 5 minus 2 into x minus 10 is equals to 0 अब देखिए हमेशा ध्यान लिखेंगे bracket से पहले minus sign है तो sign change कर दीजी आप sign को change कर देंगे और देखिए x का multiply कर देंगे तो ये हो जाएगा x square plus का है तो minus का 5x और minus minus plus का 2x minus 10 is equals to 0 राइट देखिए ज़र आप ध्यान से यहां से क्या कॉमन आ रहा है भई x कॉमन आ रहा है x यहां से कॉमन ले लीजिए और जब हम कॉमन लेते हैं तो हमारी जो variable की power है उसे subtract करना, minus करना, घटाना एक कम कर देना है उसे यहां पर 2 power है तो 1 बचेगा और यहां से x कॉमन ले लिया तो minus का बचेड़ा 5 अब देखिए यहां से क्या कॉमन आएगा तो कि numbers में कॉमन लेने का तरीका यह होता है कि ऐसा maximum एक largest number आप चूज करेगे जो दोनों को divide कर दे तो का इस में divide चला जाएगा और 2 का इस में बई 2 बंज़ा 2 और 2 फाइब जा 10 तो यहां से हम कॉमन ले देंगे plus का 2 और यह मिल जगा x minus 2 5 ज़ा 10 और x minus 5 हम यहां से कॉमन ले लेगे तो हमको यह मिल जगा x minus 5 into x plus 2 is equal to 0 राइट नेक्स के करेंगे देखिए इसको 0 की equal put कर देंगे x minus 5 is equal to 0 it means x is equal to 5 पहला रूट हमने निकाल लिया और second root क्या होगा हमारा x plus 2 को रदेंगे 0 की equal तो हमें x मिल जागा minus 2 तो हमने इसके दोनों root हमने find कर लिए और यह हमारा क्या है यह हमारा final answer है second part भी solve करेंगे इसी में देखिए second part में से क्या वोला है पर ध्यान दे रहा होगा देखिए वह बिंदू क्या है हमारा हम इसमें क्या देख रहा है coefficient of x square coefficient of x square अगर other than 1 है तो पहले इसकी multiply constant term में कीजिए means 2, 6, 12 अब 12 आ गया अब next case पर यहां पर यहां पर यह plus का sign है पर minus का अगर minus का sign है तो हम क्या करेंगे factor करेंगे लेकिन minus करने पर हमको 1 मिलना चाहिए अगर plus होता तो plus करने पर हमें मिलना चाहिए अब देखिए इसके factor कर लेंगे तो 2 से cancel हो जागा 2 से 6 times और 2 से किंदे times cancel हो जागा 3 times और 3 से 1 times 2 तो दो जा 4 और भाई से 4 minus 3 कितना हो गया 1 और 4 into 3 कितना हो गया 12 ठीक है इसका मिलना करेक्ट है अब देखिए अब हम इसको क्या लिखने वाले है इसको हम लिखेंगे 2x square plus 4 minus 3 into x minus 6 is equal to 0 plus sign है तो sign change नहीं होगा हमारा और x का multiply कर देंगे जब हम x का multiply करेंगे तो हमको मिल जागा 2x square plus 4x minus 3x minus 6 equals to 0 यह factor आपने find कर लिए तो इसको रफ कर दीजिए यह हमारा कैसा होता है यह तो हमारा रफ वर्क होता है आप देखिए यहां से का common लगा यहां से हमको 2x common मिल जागा बाई हमने होता है नमबर में से largest और पावर में minimum यहां पर पावर 2 है यहां पर पावर 1 है तो बन पावर को common लेंगे x की और लाटेस्ट नमबर जो तोनों को divide कर दें वो 2 है 2 बंदे 2 और 2 तूजा 4 तो यहां से हमको मिलेगा x और 2 तूजा 4 त्वाइस तूजा 2 ताइमस गया और x हमने common ले लिया अब देखें यहां पर minus sign है तो minus common लेंगे और 3 से दोनों में divide चला जागा और minus जब भी हम common लेंगे यहां पर multiply करते हैं तो दोनों से ही sign हमारे change हो जाते है minus sign common लेंगे यहां फिर multiply करेंगे तो minus 3 हमने common ले लिया तो हमको मिलेगा x और 3 तूजा 6 is equals to 0 x plus 2 common लेंगे यहां से हमको मिल जा 2x minus 3 is equals to 0 it means x plus 2 equals to 0 therefore x is equals to minus 2 and 2x minus 3 is equals to 0 therefore 2x equals to 3 and x equals to 3 by 2 यह हमारे दोनों रूट से हैं जिसका भी हम एक पार्ट और काने वाले हैं कौन सा वाला पार्ट जिसमें रूट आएगा बच्छों को रूट से थोड़ा सा रूट वाले कुसंस का हम फेक्टर नहीं कर पाते पस्य हमको सिकाना है नेक्स कुसर में रूट वाला राइट इस देखिए थाइड पार्ट को और भाल क्तव करेंगे थाट पार्ट अच्छा पार्ट है और इसमें रूट हमारा हा रहा है तो रूट से आपको से मनला असा कुश नहीं किस प्रकार से हम इंटू रूटू हमारा होता है तू रूटू इंतू रूटू कितना होता है हमारा तू और इसी बच्चे ढेखते हैं यह कैसा हो गया यह याद रखना होगा तो हम आपको बता दें, कि हम रूट का मतलब क्या होता है, पावर है हमारी 1y2, right? देखिया, आपको बता दें यहां पर, वै तो की पावर 1y2, इंटे तो की पावर 1y2, और यह मल्टिप्लाइ करते हैं, तो पावर हमारी याइड हो जाती है, तो यह हमें मिल जाएगा 2 की पावर 1 y 2 प्लस 1 y 2 2 की पावर 1 means 2 अब देखेंगे सेम हमारा होगा root 5 into root 5 5 होगा root 3 into root 3 3 हो जाएगा अब next हमारे क्या देखिए 3 को तो हम इस प्रिका ले सकते है 3 is equals to root 3 into root 3 जैसा हमको जब suitable लगेगा उस हिसाब से हम इसको लिख लेंगे right जैसा हमको suitable लगेगा right इसको आप समझ लीजिए अब next देखिए सबसे पहले आप्या चेक करना है आपको कि x square का coefficient क्या है सभी लोग ध्यान से इदर देखेंगे बाई कि हमारा x square का coefficient क्या है x square को coefficient है हमारा root 2 तो पहले आप इसकी इदर multiply कीजिए और जो हम multiply करेंगे तो कितना मिलेगा पाई root 2 into 5 root 2 तो यह हो गया 5 और root 2 into root 2 हमारा हो गया 2 means 2 5 जड़ 10 हो गया हमारा कितना हो गया 10 और देखिए हम 10 नहीं लिखने वाले 10 क्यों लिख रहे पाई 5 plus 2 तो रंध हमें 7 मिल जागा और multiply करके लिख भी लेंगे तो इससे भी कोई दिक्कत नहीं है देखिए factor हमने find कर लिए 5 into 2 equals to 10 and 5 plus 2 equals to 7 तो हम इसको लिखेंगे क्या इस 7 को मैं लिखेंगे 5 plus 2 लाइट देखिए कि स्प्रगास वाल करेंगे root 2 x square plus plus में हम लिखेंगे 5 plus 2 लिख लिजिए और 2 plus 5 लिख लिजिए कैसे भी आप लिख सकते हैं जैसा आपको suitable लगे into x plus 5 root 2 is equal to 0 अब देखिए इसका multiply कर देजिए आप तो यह हमको मिल जा root 2 x square plus 5 x plus 2 x plus 5 root 2 is equal to 0 देखिए हमको common मिल जाए केवल x केवल x common है हमारा तो यहां से मिल जाए root 2 x plus 5 और यहां से थोड़ा सा मिध्यान देना है यहां से अभी हमको invisible form में हम देखनी पारे है कि इस प्रिकार से common है अगर मैं इस 2 को root 2 into root 2 लिख लेता हूँ तो हम देख पाएंगे कि हमारा root 2 हमारा common आजाएगा इन्विविवल फोम में हमको देखी भी नहीं ये थोड़ा जबसकी वाद थोड़ा हमें इसी point पर focus करना है कि किस प्रकार हम यहाँ पर common लेंगे राइट अब देखिए हमेशा कमजोर बच्चे हैं कोई तो उससे ज़्यादा ध्यान देना चाहिए ना कि हुश्यार बच्चों की साथ बातों में हमें लगना चाहिए नहीं गलत करेंगे हम कि यहां से रूट 2 हमारा common आजाएगा रूट 2 x प्लस 5 रूट 2 x प्लस 5 हमारा common आगा रूट 2 x प्लस 5 और हमको मिल जाएगा x प्लस रूट 2 हमें रूट से निकाल लें तो यहां पर हम पूट कर देंगे रूट 2 x प्लस 5 is equal to 0 therefore root 2 x is equal to minus 5 देख लेते हैं दिख रहा है नहीं दिख रहा है तो लोग एक लाइन हो रहा जाएगा यह हमारा कितना रूट 2 x और x से हमको मिल जाएगा minus 5 upon root 2 और यहां से हमको मिल जाएगा x प्लस root 2 equals to 0 therefore x equals to minus root 2 और यह हमारा final answer है इसमें हम 4th पार्ट को solve और करेंगे और जो हमारा 5th पार्ट है इसको आप फुद से solve करेंगे देख इसमें क्या स्पोर्थ फिप्त वाले में 100 है 100 के factor करने 20 आना चाहिए आप देख लीजेगा फिप्त वाला जो पार्ट है तो इसके factor आ जाएगे 10 10 x 10 is equals to 100 तो हमें मिल जागा 10 plus 10 equals to 20 राइट तो हम करेंगे यहां पर फोर्ट वाले पार्ट को सब्सक्राइब क्या करेंगे एड में तो वन टाइमस जाएगा और वन का मल्टिप्लाइब करेंगे तो वान इस एक वस्टू जीरो अच्छिवत आईए क्या जीरो क्या पहुंद में हम बन लिख सकते हैं अरे भाई जब जीरो को बंचने डिवाइड करेंगे तो जीरो जीरो पहुंद मिलेगा इसका मिनिक क्या लिख सकते हैं और क्रॉस मल्टिप्लाइब हम यहां पर कर देंगे क्रॉस मल्टिप्लाइब तो यह हमको मिल जागा 16x2 माइनस 8x प्लस 1 इस इक्वल स्टू जीरो राइट अब हम देगे 16 का मल्टिप्लाइब करेंगे यहां पर तो 16 बंजा 16 और 16 के फैक्टर करने होंगे 4 आना चाहिए तो 16 के फैक्टर हम करेंगे कुछ बच्चे तो डाइक कर लेते हैं और ली होगर आप और चेक करेंगे तो 4 4 जा 16 तो 4 प्लस 4 हमारी फैक्टर आ जाएंगे डारेक्ट भी आप कर सकते हैं अगर आपको आते हैं तो और नहीं तो फिर आप ऐसे निकाल सकते हैं 8 ताइमस यह हमारा जाएंगा 2 ताइमस और 2 से यह 1 ताइम तो यह हमको मिल गए 4 प्लस 4 4 प्लस 4 is equal to 8 and 4 into 4 is equal to 16 तो इसको हम लिखेंगे 8 को 16 x square minus 4 plus 4 into x plus 1 is equal to 0 तो हमको मिल जागा 16 x square minus 4 x और यहां से मीनस बंद ले लेंगे तो हमें मिल जाए हैं 4 x minus 1 is equal to 0 यहां से हम को मंल लेंगे 4 x minus 1 तो हमको यह मिल जाएगा भाई 4x minus 1 is equal to 0 4x minus 1 is equal to 0 therefore 4x is equal to 1 and x is equal to 1 by 4 similarly we can find other root of the given quality equation 4x is equal to 1 therefore x is equal to 1 by 4 और यह हमारे answer है हमारे जो roots हा रहें दोन हमारे same root है 1 by 4, 1 by 4 राइट हलो students अगर आपको हमारा वीडियो अच्छ लगा हो तो हमारे चैनल को सब्स्क्राइब कीजिए और हमारे चैनल को लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए ओके, थेंक यू, मिलते हैं नेक्स वीडियो